हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल KAVINDRA BHAIYA। तो आज हम पढ़ेंगे खेल और स्वास्थ्य, यूपी बोर्ड का पाठ दो। पाठ का नाम है hamara swasthya। ये कक्षा छः सात आठ तीनों के लिए एक ही किताब है। तो चलिए हम इस पाठ का सभी प्रश्न उत्तर देखते हैं। जैसा कि प्रश्न वन है, अच्छे स्वास्थ्य के लक्षण क्या हैं? इसका उत्तर हो जाएगा, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार शारीरिक, मानसिक, सामाजिक एवं संवेगात्मक रूप से विकार रहित व्यक्ति को स्वस्थ व्यक्ति माना गया है। अगला प्रश्न दो नंबर है, बाजार की खुली हुई वस्तुओं को खाने से हमारे शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है? इसका उत्तर हो जाएगा, बाजार की खुली हुई खाने की वस्तुएं न खाएं। ये वस्तुएं धूल जमने एवं मक्खियों के बैठने से दूषित हो जाती हैं, जिसे खाने से हम अनेक तरह की बीमारियों से पीड़ित हो जाती हैं, जैसे उल्टी आना, दस्त होना आदि। अगला प्रश्न तीन नंबर है, गंदे स्थानों पर नंगे पैर क्यों नहीं घूमना चाहिए? इसका उत्तर हो जाएगा, गंदे स्थानों पर नंगे पैर घूमने से सूक्ष्म रोगाणु हमारे शरीर में प्रवेश कर जाती हैं, जो हमारे शरीर में रोग पैदा करते हैं। अगला प्रश्न है चार नंबर, पोलियो जैसी खतरनाक बीमारी से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए? इसका उत्तर हो जाएगा, पोलियो जैसी खतरनाक बीमारी को समूल नष्ट करने के लिए समय-समय पर बच्चों को पोलियो की खुराक निश्चित रूप से पिलवाएं। अगला प्रश्न है पाँच नंबर, कृमि संक्रमण रोकने के लिए हमें क्या उपाय करना चाहिए? इसका उत्तर हो जाएगा, कृमि नियंत्रण के लिए एल्बेंडाजोल की दवा दी जाती है। कृमि नियंत्रण की दवाई खाने के साथ-साथ कृमि संक्रमण को रोकने के लिए नाखून छोटे रखें, हमेशा साफ पानी पिए, सब्जियों एवं फलों को साफ पानी से धोएं, खुले में शौच न करें एवं पैरों में जूते व चप्पल पहने। तो देखिए दोस्तों, इसमें इतना ही प्रश्न दिया था। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।